ओम गनेशा आये नमहाम जै माता दी भक्तो आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल शिवांग बेटा म्यूजिक्स में हार्दिक स्वागत है भक्तो हम नवरात्रों में मादुर्गा की पूजा करते हैं और नो दिन मादुर्गा के नो रूपों अर्थात नो देवियों की पूजा उपासना करते हैं आईए आज हम इस वीडियो में मादुर्गा के साथ में रूप माकाल रात्री के बारे में चर्चा करते हैं भक्तो हमारे इस यूट्यूब चैनल शिवांग बेटा म्यूजिक्स को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया जल्डी कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आने वाली हर वीडियो को सबसे पहले आप देख सकें और हो सके तो कुमेंट बोक्स में जैमाता दी जरूर लिखें मा काल रात्री के पावन कथा मा काल रात्री के पूजन से असुरी शक्तियां दूर भागती हैं नाम से अभिव्यक्त होता है कि मा दुर्गा की यह सात्वी शक्ति काल रात्री के नाम से जाने जाती हैं अर्थात जिनके श्रीर का रंग घने अंधकार की तरह एक दम काला है नाम से ही जाहिर है कि इनका रूप भियानक है सिर के बाल बिखरे हुए हैं और गले में विध्युत की तरह चमकने वाली माला है अंधकार मैस्थितियों का विनाश करने वाली शक्ती हैं काल रात्री काल से भी रिक्षा करने वाली यही शक्ती हैं इन देवी के तीन नेत्र हैं ये तीनों ही नेत्र ब्रमान के समान गोल हैं इनकी सांसों से अगनी निकलती हैं ये गरधब की सवारी करती हैं उपर उठे हुए दाहिने हाथ की वर मुद्रा भक्तों को वर देती है दाहिने की तरफ का नीचे वाला हाथ अभय मुद्रा में है अर्थात भक्तो हमेशा नीडर और नीरभय रहो बाई तरफ के उपर वाले हाथ में लोहे का काटा तथा नीचे वाले हाथ में खडग है इनका रूप भले ही भी अंकर हो लेकिन ये सदैव शुब फल देने वाली हैं इसलिए ये शुब भंकरी कहलाई अर्थाथ इनसे भक्तों को किसी परकार भी भैभीत या आंतकित होने की कोई अवश्यक्ता ही नहीं है इनके साक्षातकार से भक्त पुन्य का भागी बनता है काल रात्य की उपासना करने से भ्रमाण की सारी सिधियों के दरवाजे खुलने लगते हैं और तमाम असुरी शक्तियां उनके नाम के उच्चारण से ही भैभीत होकर दूर भागने लगती हैं इसलिए दानव, दैत्य, रक्षस और भूत प्रेत उनके स्मर्ण से ही भाग जाते हैं ये ग्रह बाधाओं को भी दूर करती हैं और अगनी, जल, जन्तु, शत्रु और रात्री भै भी दूर हो जाते हैं इनकी क्रिपा से भक्त हर तरह के भैसे मुक्त हो जाता है जै कारा मानव रत्रों वाली का बोलो सांचे दरबार की जै, जै माता दी जै कारा मानव रत्रों वाली को जाता है